असलाम लेकुम एवरियोंग वेलकम टू मैं चैनल माइक्रोबियोजी विद्यूरिया खान तो टूदेश आपको अपना लैब विजट करवा रही हूँ कि मैं कौन कौन सी चीजों पर काम करती हूँ या किस तरह से काम करती हूँ तो सबसे पहले हम विदाउट वैस्टिंग टाइम अपना आज का ये टास स्टार्ट करते हैं ये मैं आपको जो बताने जा रही हूँ ये एक माइक्रो लैब है माइक्रो लैब 300 इस पे हम डिफरेंट टैस्ट जो है वो परफॉर्म करते हैं जितने भी कैमेस्ट्री के टैस्ट होते हैं हम इसी पर ही लगाते हैं चाहे वो कैल्शिम हो, यूरिया हो, क्रेटिनाइन हो बाइकि मैं आपको स्क्रीन बे भी दिखा दीती हूँ कि कौन-कौन से टैस्ट होते हैं जो हम इसमें करते हैं तो थोड़ा अगर आपको यहाँ नजर आ रहा हो तो यह दिखें यहाँ पर हम गुलुकोस, यूरिया, क्रेटिनाइन, टोटल ब्लू रिबीन, डायरेक्ट ब्लू रिबीन, एज़िपीटी, अल्कलाइन, कैल्शियम और एजबी रेशियो यहनी के हैमोप्लॉबिन और हम इसको नीचर करते रहेंगे तो हमारे पास दूसरे टेस्ट भी आते रहेंगे, अल्बुबिन, टोटल प्रोटीन, अमाईलेस, फोसोरस, कॉलस्टॉल, ट्राइग्राइस्ट, यूरिक एसिड, HDL, LDL, LDH, CKNK, CKMB, मैगनेशियम, HB1C, SGOT, गामा-GT, यह सारे टेस्ट जो है हम इस माइक्रो लैप पर करते हैं, ठीक है, यह आप देख रहे हैं, हमारी बड़ी वाली टेप्स हैं, चोटी वाली टेप्स हैं, और यह सीरम कप हैं, यहां से यह हमारी अजस्टर्स हैं, जो 1000 का है, यह 100 का है, यह 50 का है, और यह भी 1000 का है, इससे हम यह सारे टेस्ट, यह सारे आपको रियेजंट से नजर आ रहे हैं, जो के हम chemistry के लिए यूज करते हैं एक हमारी machine है जिसका नाम है रोश ठीक है, ये रोश की machine है इसका नाम है कोबास C टिपरवन ये हमारी machine ये भी हमारी automatic machine है और इस पे हम, इसको हम analyzer भी कहते हैं इस पे हम chemistry के test को perform करते हैं ठीक है इसके बाद आती है हमारी electrolyte machine इस पे हम electrolyte के जो test होते हैं वो हम perform करते हैं ठीक है और ये हमारा पूरा एक system है जो इस वाली रोश की machine के साथ attach हुआ हुआ है उसके बाद हमारी पास एक machine है जिस पे हम करते हैं ABGS ABGS यह हमारी body में जितने भी different gases होती है उसके लिए test होता है ज्यादतर यह recommend doctor जो है ICU patients को करते हैं तो इस पर हमारी ABGS test होता है और उसके बाद मेरा favorite जिसके बिना मैं microbiologist के लाही नहीं सकती है मेरा microscope यहाँ पर आप देखें यहाँ पर हमारे पास IP lens है जो के 10x है 40x जिसमें हम जो है कोई भी slide जो without जो है oil emerging के हम देखते हैं जिसे urine की slide हो गई ठीक है या फिर जो है दूसरी slides भी हम इस पर salmon वगेरा के observe करते हैं बागी 100 जो oil emerging lens है जिस पर हम जो bacteria वगेरा है या फिर दूसरी standing करके हम जो भी organism को जो है identify करते हैं तो यह मेरा favorite instrument है microscope तो यह मुझे सबसे अजीज से इस lab में ठीक है इसके बाद हमारे पास आती है centrifuge machine जिस पर हम centrifuge करते हैं blood serum plasma जो भी हमने separation करनी होती है तो हम इसके थूर यह काम कर रहे होते हैं इसके बाद हमारे पास और भी बहुत अच्छी चीज़े हैं जैसी के हमारी CP machine यह है हमारी CP machine जिस पे हम यहाँ से sample को sip करवाते हैं और फिर screen पर उसका result ला जाता है यह हमारा shaker है जिस पे हम कोई भी चीज लगाते हैं और इस तरह से वो sample shake हो जाते हैं और आगे हम चलें तो एक यह मेरा my microscope जो मैंने safety में रखा वा है और एक हमारी आखरी और last machine जिस पे हम Eliza करते हैं जो के human है human की machine है इसके मैं Eliza anti Eliza perform करती हूं तो यह आज मेरा छोटा सा visiting lab था मैं एक बर आपको पूरे इस तरह से जो है वो थोड़ा दिखा दिती हूं अपना lab का पूरा जो मेरा system है कितना अच्छा है और इसमें सबसे जो जरूरी और important चीज है वो है मेरी microscope तो इस तरह से हम इस पर सारी चीजों का observe कर रहे होते हैं जो भी हमने लगाना होता है so thanks for watching if you like my video please like share and subscribe my channel thanks for watching allahafiz